तो दोस्तों आज हम लोग एक और स्पेनिश पोएम को कवर करने जा रहे हैं। इसके राइटर भी Pablo Neruda हैं और इसका नाम है The Hangman. इसको बेसिकली कैंटो 5 में से लिया गया है और इसके सेक्शन का नाम है the second बेट्रेड। और इस Hangman का मतलब है सर कलम करने वाला, यानी जालिम सर कलम करने वाला। तो इसके दो ही स्टेंजा हैं। Without wasting any time let's get start. So line start होती है यहाँ से, The Hangman, सर कलम करने वाला। Saurian scaly America coil around vegetable growth, around the flagpole, erected in the swamp, you nurse terrible children with poisonous serpent's milk. Torrid cradles incubate and cover a bloodthirsty progeny with yellow clay, the cat and scorpion fornicated in the savage land. तो पहले आप लोग इनके मतलब देख लो, फिर बहुत ही ईजी हो जाएगा समझने के लिए। तो सोरिन का मतलब होता है ग्रुप ऑफ रेप्टाइल्स, यानी कि लिजर्ड, छिपकलियाँ वगैरह। स्केली का मतलब होता है जैसे सांप के ऊपर वाली परत जो होती है ना, वो स्केली होती है, वो उतरनी होती है, ठीक है। तो जो उतरती रहती है, अपना रंग बदलते रहते हैं, उसको स्केली कहते हैं। जैसे कमेलियन का भी होता है वैसा, ठीक है, मत-, मतलब गिरगिट का। अम, ठीक है, ये दोनों चीज़ें उनको कही है अमेरिका को। उसके बाद कॉइल का मतलब होता है किसी चीज़ को घेर लेना, resembling like a coin, spirals जैसे होते हैं, जैसे एक स्प्रिंग होता है ना, किसी भी चीज़ के अराउंड वो जो गोल गोल घूमता है, ठीक है। उसके बाद है इरेक्टेड। इरेक्टेड, अ, कहा जाता है कंस्ट्रक्ट करने को, किसी भी चीज़ के बनाने को। टेरिबल कहा जाता है खौफनाक, चिल्ड्रन बच्चों को, पॉइजनस जहरीले। सर्पेंट्स मिल्क कहा जाता है सांप के बच्चों को। क्रेडल्स कहा जाता है झूले को। टोरेट कहा जाता है तूफ़ान को, तूफ़ानी चीज़ों को। इंक्यूबेटेड कहा जाता है जब मुर्गी अंडों पर बैठती है और उसमें से बच्चे निकलते हैं ना, तो उसको, उस वाले प्रोसेस को क्या कहा जाता है, इंक्यूबेटेड कहा जाता है। प्रोगेनी कहते हैं नस्ल को, ग्रोथ को, आपके जनरेशन को, डिसेंडेंट्स को। स्वैम्प कहा जाता है एक ऐसे एरिया ऑफ लैंड को जहाँ पे परमानेंटली ना पानी जमा हो, जैसे कोई जोहड़ होता है या कोई भी होते हैं ना ऐसी कोई चीज़ जहाँ पे परमानेंटली पानी ब-, अ, रुकना, रुक जाता है, स्टा-, वो छोटा सा एक तालाब बन जाता है, उसको कहते हैं स्वैम्प। इसके बाद स्कॉर्पियन बिच्छू को कहा जाता है और फोर्निकेटेड कहा जाता है ज़ना करने को, means to have sexual intercourse. तो मतलब समझ आ गए सबके। अब इनकी ट्रांसलेशन देखिए। तो बेसिकली ये Hangman का जो पहला वाला स्टेंजा है, ये ब्रूटैलिटी और वायलेंस की बात करता है, ये बात करता है उनके बिहेवियर की, बात करता है उनकी नेचर की, किन की नेचर की, अमेरिका की। लेकिन पहले तो वो अमेरिका के साथ था जी। यहाँ पे एक कन्फ्यूजन है, वो नेटिव्स की बात कर रहा है, वो नेटिव्स को सपोर्ट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे वो उन अमेरिका की बात कर रहा है जो यहाँ पर आके काबिज़ हो चुके हैं, यहाँ पे आके कॉलोनीज उन्होंने बना ली हैं और उन्होंने एक डिफरेंट ही अमेरिका बना लिया, ठीक है, उस चीज़ के बारे में बात कर रहा है। तो वो क्या कह रहा है, सोरेंस के लिए अमेरिका, एक ऐसा अमेरिका जो सांप और लिजर्ड की तरह रंग बदलता है, कोइल्ड उसने घेर लिया है अराउंड वेजिटेबल ग्रोथ, सब्जियों की अफजाइश को उसने घेर लिया है। किस तरह? इस तरह जैसे अराउंड the flag पोल। अच्छा, फ्लैग पोल का मतलब होता है वो वाला पोल जहाँ पे झंडा लगाया जाता है। A pole on which to raise a flag, okay? Writer criticize कर रहे हैं, वो कह रहे हैं सूरियंस के लिए अमेरिका ने जो सब्जियों की अफजाइश है उसे इस तरह घेर लिया है जिस तरह एक झंडा जो है वो किस में लगा हुआ है, इरेक्टेड, कंस्ट्रक्टेड हुआ हुआ है, लगा हुआ है एक पानी में, एक झोपड़ी, आ, नहीं सॉरी, एक जोहड़ में, उसमें लगा हुआ है ना, तो जिस तरह उसको छिपकलियाँ और सांप चिपक जाते हैं ना, उसी तरह अमेरिका ने सब्जियों की अफजाइश यानी वेजिटेबल ग्रोथ पे, यानी पूरे अमेरिका पे जो है वो कब्ज़ा कर लिया। यानी यहाँ पे वो कैपिटलिज्म की बात कर रहे हैं, यहाँ पे वो एलीट क्लास की बात कर रहे हैं, यहाँ पे वो कैपिटलिस्ट जो बंदे हैं उनकी बात कर रहा है कि किस तरह उन्होंने बड़ी बड़ी चीज़ों में अपना नाम जो है वो कर लिया है, लिखवा लिया है, वो आगे लग गए हैं और सारा कुछ उन्हीं के अंडर ही होता है। सही है, हर चीज़ जो है उन्हीं के अंडर होती है, वो अपना हिस्सा निकाल लेते हैं। जिस तरह सांप और स्केली चीज़ें जो होती हैं वो चीज़ों को चिपक जाते हैं और उनको ख़राब कर देती है ना, इसी तरह सोरियंस के लिए जो अमेरिकन हैं ना, उन्होंने अमेरिका को आके इस तरह वो चिपक गए हैं जिस तरह एक जोहड़ में एक झंडा लगा हुआ है और उसको आके वो चिपक गया। सही है। यहाँ पे यू उसने अमेरिकन्स को ही कहा है, ठीक है, उन लोगों को ही कहा है जो स्पेनिश लोग हैं जो यहाँ पे हुकूमत करके आ चुके हैं, उनके जो कैपिटलिस्ट लोग हैं, ये उनकी बात कर रहे हैं। You nurse terrible children, तुम परवरिश कर रहे हो खौफनाक बच्चों की, विद पॉइजनस सर्पेंट्स मिल्क, और तुम उसे क्या पिला रहे हो, जहरीला सांप का दूध पिला रहे हो। यानी उनकी नेचर की बात कर रहे हैं, उनकी बात करें कि किस तरह वो कितने डिसीव और कितने ही गंदी नेचर के लो-, मतलब वो लोग हैं और उनके बच्चे किस तरह के हैं या उनके जो ग्रुप है वो किस तरह का है, यानी सारे एक जैसे हैं। टोरिड क्रेडल इंक्यूबेटेड, और उनके लिए ऐसे तूफ़ानी झूले तैयार किए जा रहे हैं, इंक्यूबेटेड उनके लिए ऐसे किया जा रहा है, यानी उन अंडों पर बैठ के उनको जल्दी जल्दी उनकी अफजाइश की, अफजाइश की जा रही है। And covered a blood thirsty progeny with yellow clay, और एक ऐसी नस्ल तैयार की जा रही है जो कि खून की प्यासी होगी और उसका रंग कैसा होगा, येलो क्ले जैसा, बिल्कुल पीली मिट्टी की तरह। आज की जनरेशन की बात करें, वो उन लोगों की बात करें कि जितने भी कैपिटलिस्ट लोग हैं वो लोगों का खून पीते जा रहे हैं, पीते जा रहे हैं, लोगों को क्या करते जा रहे हैं, येलो क्ले में चेंज करते जा रहे हैं, और वो सर्पेंट्स मिल्क से बने हुए हैं, उनका वो लोग टेरेबल चिल्ड्रन की अफजाइश कर रहे हैं, ठीक है। The cat, बिल्ली एंड स्कॉर्पियन और बिच्छू, फॉर्सिनेटेड, जना किया है उन्होंने आपस में, इन the savage land, और इस ज़मीन को वहशी बना दिया है। समझ आई? अच्छा, अब ओवरऑल समझिए। Basically the Hangman is a reflection on the brutality and the violence that has criticizes the history of America. In addition, the poem employs vivid imagery and metaphors to describe the savagery of the continent's colonization and the atrocities committed against indigenous people. The first stanza, okay, let's see the first stanza. The first stanza of the poem describes America as a as a saurian, scaly creature that coil around the landscape.
अब इसमें दो चीज़ें देखिए, सबसे पहले उसने अमेरिका को क्या कहा है, सोरिन और स्केली कहा है, सही है। इसमें बहुत से विविड इमेजरी और मेटाफर्स यूज़ हुए हैं। उसके बाद उसने अमेरिका को पहले वाले स्टेंजा में क्या कहा है, सोरियन एंड स्केली, और उसने क्या कॉयल किया हुआ है, वेजिटेबल ग्रोथ, जिससे पता चलता है कि सारा निज़ाम जो है वो इनके हाथों में है, एलीट क्लास के हाथों में है। अब इसके बाद the use of reptilian imagery implies a sense of what, definitely sense of danger. इतने ज़्यादा उसने कभी सोरियन स्केली, कभी रेप्टाइल्स का उसने यूज़ किया, कभी स्नेक का उसने यूज़ किया, कभी सर्पेंट्स मिल्क का यूज़ किया, कभी ब्लड थर्स्टी का वो यूज़ कर रहे हैं, तो उससे क्या पता चल रहा है, बहुत ही sense of danger, danger sense हमें एक दे रहा है, इम्प्लाइज कर रहा है यहाँ पे कि वो कोई आम बात नहीं कर रहा है, वो बहुत ही कोई सीरियस बात कर रहा है, ठीक है। इसके बाद वो कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, उसने कॉन्टिनेंट को क्या कहा है, उसने कहा, उसने कॉन्टिनेंट को भी कहा है इरेक्टेड इन द स्वैम्प। इसका मतलब है इनका जो कॉन्टिनेंट है वो स्टेबल नहीं है, उसकी जो ग्राउंड है वो अभी तक स्टेबल नहीं है। उसके बाद वो बात करते हैं इंडिजीनियस पीपल की, जो कि अपने बच्चों को सर्पेंट्स मिल्क से नशोनुमा उनकी कर रहे हैं, और ये किस चीज़ को शो कर रहे हैं, ये कॉन्टिनेंट की करप्शन को शो कर रहे हैं। ये उस वायलेंस को, उस ब्रुटैलिटी को हाईलाइट कर रहा है जो अमेरिकन के इंडिजीनियस पीपल्स के साथ हुई, कि जितने भी एट्रोसिटीज़, जितने भी एलीट क्लास के मेंबर थे, कैपिटलिस्ट, उन्होंने अपनी जेबें भरी, अपने लिए खालिश चीज़ें रखी और इनको क्या दिया, सर्पेंट्स मिल्क। और कैट और स्कॉर्पियन का मेटाफर यूज़ किया उसने कैपिटलिस्ट लोगों के लिए, जितने भी अजा आज़ादारा लोग हैं वो आपस में किस तरह मिल के करप्शन करते हैं और किस तरह लोगों को और इस ज़मीन को जो है करप्ट करते हैं और इस ज़मीन को वहशी बनाते हैं। सही हो गया। अब देख लेते हैं इसका सेकंड वाला stanza. So in second stanza, look what he says. He says the light fled from branch to branch, but slumbering man did not awaken. तो फ्लेड का मतलब होता है सफ़र करना, ब्रांच टू ब्रांच, शाख से शाख। स्लम्बरिंग का मतलब होता है सोया हुआ इंसान, अवेकन का मतलब होता है जागना। तो कहता है कि रोशनी ने तो सफ़र किया, एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच तक सफ़र किया, यानी एक कोने से दूसरे कोने तक, एक जगह से दूसरी जगह तक इल्म तो फैला, रोशनी तो फैली, लेकिन जो सुस्त आदमी था वो नहीं उठा, जो सोया हुआ इंसान था वो नहीं उठा। यहाँ से वो बात करें उन लोगों की जिनके हाथों में ये मुल्क था, उनके पॉलिटिक्स थे, उनके मुल्क के सरमायादार थे जो इस मुल्क की आज़ादी के ज़िम्मेदार थे, लेकिन वो लोग उठे नहीं। The blanket smelled of sugar cane, बल्कि वो अपने बिस्तर पे सोए रहे क्योंकि उनके बिस्तर में जो थी वो शुगर कैन की खुशबू आ रही थी, गन्ने की खुशबू आ रही थी। गन्ने की खुशबू से मुराद प्रॉस्पेरिटी, उनकी हर ज़िंदगी की आसाइश उनकी पूरी हो रही थी, उनको अपनी नींद से सरोकार थी, वो उठना नहीं चाहते थे। Machist has rolled into The surliest sight sights, and in the cantinous rear field crest, the shoeless day labour spat out his boastful independence. Machestis का मतलब होता है खंजर, सर्लियस्ट का मतलब होता है बदसूरत, और सेसिस साइट का मतलब होता है आफ्टरनून का टाइम, दोपहर का टाइम। और वो कहता है कि वो लोग अपने ब्लैंकेट में वो नींद की जो खुशबू थी उसको लेकर सोते रहे, और जो खंजर थे, छोटे छोटे चाकू थे, वो बड़ी बड़ी तलवारों में बदल गए। खूबसूरत एक बदसूरत सा सॉरी उसने मंजर पेश कर दिया, यानी कि छोटी छोटी जो कत्लो गारत थी वहाँ से स्टार्ट हुई है करप्शन, और एक बहुत बड़े मुल्क में बहुत ही ब्लड शेड होना स्टार्ट हो गया। And in the cantinous rear field crest, कैंटन इस बार को कहते हैं और बार के जो बहुत ही नायाब दामन होता है, उसका क्रस्ट होता है, रेयर फील्ड नायाब को कहते हैं। तो उसका जो नायाब दामन था उस बार का, वहाँ पे बिना जूतों के जो लेबर था उसने थूका अपनी उस आज़ादी को, अपनी उस फ़ख्री आज़ादी को जो उसके पास थी। यानी इसका मतलब ये है कि हमारे जो जायदारा थे उन्होंने अपनी नींद पूरी की और जो मकामी लोग थे वो फिर से ग़ुलाम बन के रह गए, उनको आज़ादी नहीं मिली। इसलिए shoeless day labour spat out, उसने थूक दी अपनी फ़ख्री आज़ादी। तो ये थी आज की पोइम। तो दोस्तों अब अगर इसके Themes की बात कर लीजिए तो सबसे पहले वाला थीम इसमें आ जाएगा वॉलेंस और ब्रुटैलिटी, इसके बाद इनइक्वालिटी एंड इनजस्टिस, नेचर और इन्वायरमेंट का थीम आ जाएगा, कॉलोनियलिज्म का थीम आ जाएगा और इंपीरियलिज्म का। So So in the last, I just want to say that overall Neruda's poem, The Hangman, is a powerful critique of colonialism and imperialism, highlighting the violence and brutality that criticized the colonization of America. The poem emphasizes the need of acknowledge that harm caused by colonialism and actively resists its ongoing impacts, while also emphasizes the need for uh, greater equality, justice, and environmental sustainability. So that is all about today's poem. Stay tuned for more such video. तब तक के लिए खुदा हाफिज़।